नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपने अपने YouTube channel Ashoka classes में। मैं अशोक कुमार आज आप लोगों को सिखाने वाला हूं PowerPoint के अंदर चलता हुआ टेक्स्ट कैसे लगा सकते हैं। या फिर आपने देखा होगा कई बार आपने स्क्रीन पे देखते हैं कि एक typewriter की तरह चलता हुआ टेक्स्ट या टाइप होता हुआ टेक्स्ट आपको दिखाई देता है। तो आज हम सीखेंगे कि typewriter की तरह टाइपिंग टेक्स्ट का इफेक्ट PowerPoint के अंदर कैसे लगाया जाता है। तो इसके लिए हम अपनी स्क्रीन पे चलते हैं और स्क्रीन पे हम देखेंगे ये PowerPoint आपका खुला हुआ है। यहाँ मैंने क्या किया है, एक ब्लैंक स्लाइड लिया। इस स्लाइड के अंदर अब आपको कोई टेक्स्ट टाइप करना है जिसको आप रनिंग मोड में या फिर टाइपिंग मोड में शो करना चाहते हैं। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले हम इंसर्ट कर लेते हैं टेक्स्ट बॉक्स और यहाँ पे हम टाइप करते हैं जो आप शो करना चाहते हैं जिस टेक्स्ट को। मैंने एक टेक्स्ट लिखा है, तो इस टेक्स्ट को हम शो करेंगे कि ये कैसे चलता हुआ या फिर टाइप होता हुआ आपको स्क्रीन पे नजर आए। तो जो टेक्स्ट आपने सेलेक्ट किया है इसका फॉन्ट साइज वगैरह जो भी कलर वगैरह आपको सेट करना है आप कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसका फॉन्ट साइज बड़ा कर देता हूँ और इसको आप सेट कर सकते हैं अपनी स्क्रीन पे जितना बड़ा आपको फॉन्ट साइज चाहिए। कलर वगैरह जो भी आपको सेट करना आप कर सकते हैं। अब इफेक्ट लगाने के लिए आपको क्या करना है, एनिमेशंस पे जाना है। एनिमेशंस के ऊपर जाके एनिमेशन वाले टैब में आपको अपीयर पे क्लिक करना है। अपीयर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज में जाना है, इफेक्ट ऑप्शंस, यानी आपको एनिमेशन पेन ओपन करना है। एनिमेशन पेन के ऑप्शंस आपको यहाँ दिखाई दे रही है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और टेक्स्ट के इफेक्ट में आप जाएंगे, इफेक्ट ऑप्शन।
इफेक्ट ऑप्शंस के अंदर ये विंडो खुल के आती है। आपको साउंड वगैरह अटैच करनी है तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। आपको एनिमेट टेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से आप बाय लेटर या फिर बाय वर्ड, अगर आप चाहते हैं कि पूरा ही वर्ड कंप्लीट शो करे, बट वो इफेक्ट थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए हम बाय लेटर करते हैं। प्रत्येक लेटर, एवरी लेटर कितने टाइम के बाद टाइप हो जाए, टाइपराइटिंग की स्पीड जो चलती है आप उसको यहाँ से प्लस माइनस करते हैं। तो मैं यहाँ से शो कर देता हूँ इसको 0.2, ओके। और अब आप यहाँ से अपना F5 press कीजिए और स्लाइड शो को चेक करेंगे, हम देखेंगे कि टेक्स्ट में वो इफेक्ट आपको नजर आ रहा है या नहीं। तो जैसे typewriter से टाइप होता है, अब आपकी स्क्रीन शो कर रही है कि ये टेक्स्ट एक तरह से आप typewriter से टाइप कर रहे हैं। तो ये इफेक्ट आप ऐसे लगा सकते हैं। Thank you guys.